नमस्कार दोस्तों, Shyam LCA GS class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको भूमध्य सागर से संबंधित जितने भी जीके जीएस प्रश्न बनते हैं उसको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। भूमध्य सागर से जो ssc, रेलवे, बिहार दरोगा और बिहार पुलिस एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ से जिस तरीका से मैं प्रश्न बता रहा हूँ दोस्तों, अगर याद कर लेंगे तो आपको यकीन मानिए आपको एग्जाम में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए, भूमध्य सागर से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा किस एंगल से जाता है वो समझिए पहले। तो भूमध्य सागर पूछेगा स्थल से घिरे हुए सबसे बड़ा सागर कौन सा है, तो स्थल से घिरे हुए सबसे बड़ा सागर पूछे ना तो कौन सा होगा? भूमध्य सागर होगा। कौन सा? भूमध्य सागर। लेकिन पूछेगा विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, तो अगर विश्व का अगर सबसे बड़ा महासागर पूछे ना तो प्रशांत महासागर है, उस पर भी ध्यान रखिएगा। लेकिन पूछता है कि bhumadhya sagar की गहराई कितनी है, तो गहराई आपको पूछेगा तो 4632 मीटर है। लेकिन यहाँ समझिएगा, पूछेगा भारत की सबसे लंबी दूरी का ट्रेन कौन है? विवेक एक्सप्रेस है। अब विवेक एक्सप्रेस की भी जो की लंबाई है ना वही इकतालीस बयालीस सौ के आसपास है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे आपको पूछेगा, जो पूछता है आपके एग्जाम में कि भूमध्य सागर से कितने देश लगे हुए हैं, भूमध्य भूमध्य सागर से कितने देश सटे हुए हैं या लगे हैं, तो ये प्रश्न है। लेकिन 21 देश याद करना बहुत ही मुश्किल है। जैसे मान लीजिए दोस्तों 21 से संबंधित प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाते? 21 जून को, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लेकिन यहाँ समझिएगा जो भूमध्य सागर है ना, कितने देशों सटे सटा है? 21 देश देशों से। लेकिन 21 देश याद करना बहुत ही मुश्किल का काम है, लेकिन इसको लेकिन परीक्षा में तो पूछा जाता है तो आपको तो याद करना है, लेकिन याद कैसे करना है ये मैं इसको तरीका बताऊं, ये ध्यान रखिएगा। तो देखिए ये भूमध्य सागर है, तीन महादेश से होकर गुजरती है। कौन कौन? अफ्रीका महादेश, यूरोप महादेश और एशिया महादेश, यानी तीन महादेश से होकर गुजरती है। कौन सा? भूमध्य सागर। समझिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन डायरेक्ट आपको पूछेगा कि इनमें से कौन सा कौन सा भूमध्य सागर किस महादेश से होकर नहीं गुजरती है, तो अफ्रीका से गुजरती है, यूरोप से गुजरती है, एशिया से गुजरती है, ध्यान रखिएगा। और चौथा कोई और महादेश दे देगा तो आप टिक कर सकते हैं। ठीक है, तो लेकिन यहाँ समझिएगा स्ट्रोम्बेली ज्वालामुखी भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकाश स्तंभ कहते हैं। कौन से? स्ट्रोम्बेली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। लेकिन यहाँ समझिएगा कि भूमध्य सागर कितने महादेश से होकर गुजरती है, तो अफ्रीका, यूरोप और एशिया महादेश, तीन महादेश। आप देखिए तीन से, जैसे मान लीजिए कि भारत के तीन राज्य जिसकी सीमा तीन देश से लगे हुए, कौन कौन? तो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और वेस्ट बंगाल। सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और वेस्ट बंगाल भारत के तीन राज्य हैं जिनकी सीमा तीन देशों से सटे हुए हैं। इस पे ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, अभी समझिएगा कि भारतीय रुपया का अवमूल्यन कितने बार हुआ? तीन बार। कितने बार? तीन बार। कब? पहली बार उन्नीस सौ उनचास, दूसरी बार उन्नीस सौ छियासठ, तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। दोस्तों तीन से संबंधित प्रश्न है ना। फिर समझिएगा, रेड क्रॉस को भी नोबेल पुरस्कार तीन बार दिया गया। पहली बार कब दिया गया? सत्रह, चौवालीस और तिरसठ में। लेकिन रेड क्रॉस दिवस कब मनाते हैं? तो आठ मई को। और समझिएगा कि भूमध्य सागर तीन महादेश से गुजरती है, अफ्रीका, यूरोप, एशिया। अब देखिए बुद्ध, धम्म, संघ तीनों मिला के त्रिरत्न का निर्माण करते हैं। दोस्तों तीन है ना, अभी समझिएगा। भारत में राष्ट्रीय आपातकाल अभी तक तीन बार लागू हुआ। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में, दूसरी बार इकहत्तर में और तीसरी बार उन्नीस सौ पचहत्तर में। उस पर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नजर रखिएगा। अगर पूछे तीनों अवस्था में पाए जाते हैं, यानी ठोस, द्रव, गैस, तीनों अवस्था में कौन कौन सा पाए जाते हैं, तो जल, गंधक और फास्फोरस। और यहाँ पे बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, पूछेगा फास्फोरस को किस में रखा जाता है, तो फास्फोरस को जल में रखा जाता है, क्योंकि अगर, अगर वायु के संपर्क में, ऑक्सीजन के संपर्क में आएगा तो इसमें आग पकड़ लेगा, इसलिए फास्फोरस को जल में रखा जाता है। लेकिन यहीं पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि सोडियम को किस में रखा जाता है, तो सोडियम को मिट्टी तेल में रखा जाता है। और सोडियम की खोज किसने की? हम्फ्री डेवी ने की थी, उस पर भी नज़र रखिएगा। ये यहाँ पे और समझिएगा क्या पूछा जाता है कि उद्गम स्थल, तो पूछेगा भारत के कितने नदी, भारत की तीन नदी है जिनका उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र से बाहर है, कौन कौन सा नदी? तो एक तो सतलज है और दो जो नदी है उसका जवाब आप लोग कमेंट में दीजिए कि भारत की तीन नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र से बाहर है, जिसमें एक नदी मैं आपको बता दिया हूँ सतलज है, दो नदी का जवाब आप लोग कमेंट में दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अभी और समझिएगा कि पूछेगा आपसे, लेकिन यहाँ पे देखिए हम लोग कहाँ थे, जिब्राल्टर, जिब्राल्टर जो है ना, जिब्राल्टर जलसान, जिब्राल्टर है ना, वो भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को भी जोड़ती है, इस पे भी नज़र रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, अभी समझिएगा कि भूमध्य सागर से कितने देशों से होकर गुजरती है, इक्कीस देश से होकर गुजरती है। लेकिन इसको याद करना, पूछेगा इनमें से कौन सा देश भूमध्य सागर से नहीं सटा हुआ, ऐसे आपके प्रश्न में पूछा जाता है। तो मैंने आपको बताया अफ्रीका, यूरोप, एशिया। तो सबसे पहले अफ्रीका से कौन कौन सा देश जो भूमध्य सागर से गुजरता है, इसको ध्यान रखिएगा आप। ठीक है, तो अफ्रीका से अगर पूछे ना तो सबसे पहले लाइन से याद कीजिएगा, मोरक्को, अल्जीरिया, लीबिया और इजिप्ट। इजिप्ट को ही मिस्र के नाम से जानते हैं। और एक ट्यूनेशिया याद कर लीजिएगा तो आपका काम बन जाएगा अगर ये याद कर लेंगे तो। तो अफ्रीका महादेश से कौन कौन सा, अफ्रीका महादेश में कौन कौन सा देश से भूमध्य रेखा गुजरती है भूमध्य सागर, तो समझिएगा Morocco, Morocco, Algeria, Libya, Egypt, मिस्र और ट्यूनेशिया। और यहाँ पे देखिए बार बार दो प्रश्न अभी तक का ट्रेंड है पूछने का कि इनमें से कौन सा अफ्रीका का, का देश है जो भूमध्य सागर से नहीं गुजरती है। तो एक चाड, अफ्रीका का दो देश पूछा जाता बहुत बार, एक चाड और सूडान। ये चाड और सूडान जो देश है ना, इससे भूमध्य रेखा सागर नहीं गुजरती है। किससे? अफ्रीका का यह चाड और सूडान, इससे भूमध्य सागर नहीं गुजरती, इसलिए ये देश को आप नज़र रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अभी और समझिएगा आप लोग कि ये तो अफ्रीका से था, ये पांच देश, इक्कीस देश याद नहीं करना, ये पांच देश यहाँ याद कर लेंगे आपका काम बन जाएगा, ठीक है। अभी समझिएगा कि एशिया महादेश से कौन-कौन सा देश गुजरता है भूमध्य सागर से। तो एशिया महादेश में पूछे तो एक तुलसी करके याद कर लीजिए, तो आपका तुलसी यानी त से हो जाएगा टर्की, और उसके बाद ल से लेबनान, और सी से सीरिया है, ठीक है। और उसके बाद फिलिस्तीन और इजराइल को भी याद कर लीजिएगा। तो इजराइल, फिलिस्तीन, सीरिया, लेबनान और टर्की ये एशिया का देश है जिससे भूमध्य सागर गुजरती है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ समझिएगा एक साइप्रस भी है, याद कर लीजिएगा, साइप्रस भी है जो आपके पूछेगा इनमें से कौन सा देश, एशिया का कौन सा देश है जो भूमध्य सागर से नहीं गुजरती है। तो इस तरीका से अगर आप याद करेंगे तो यकीन मानिए आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो आप गलत कर देंगे। तो कौन सा है? तो एशिया से टर्की, लेबनान और सीरिया, और उसके बाद फिलिस्तीन, और उसके बाद इजराइल, और उसके बाद साइप्रस। ये जो देश जितना बता रहा हूँ अगर ये याद कर लेंगे तो आपका काम बन जाएगा। लेकिन छोड़िए, ये याद कर लेंगे तो ठीक है, और इसको भी भूलिएगा नहीं। अभी तक जो परीक्षा में पूछा हुआ है कि एशिया का कौन सा देश है जो भूमध्य, एशिया छोड़िए, भूमध्य सागर से सटा हुआ कौन सा देश है या नहीं, अगर है रहे तो उसमें से कोई भी दे, और नहीं रहे तब वहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा टफ बन जाता है। लेकिन उसमें भी अभी तक जॉर्डन बहुत बार पूछा हुआ है, तो याद रखिए जॉर्डन, इराक, ईरान और सऊदी अरब भूमध्य सागर से नहीं गुजरती है। तो कौन सा? जॉर्डन, इराक, ईरान और सऊदी अरब जो है जो भूमध्य सागर से नहीं गुजरती है, इस पे भी ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा। इराक का पुराना नाम पूछे ना तो मेसोपोटामिया है। इराक की रा-, राजधानी बगदाद है, जो किस नदी पे है? टिग्रिस नदी के पर है, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और एक, एक यहाँ पे समझिएगा, सऊदी अरब से भी अरब, भूमध्य सागर नहीं गुजरती है। तो सऊदी अरब में एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक भी नदी नहीं है, तो पूछेगा किस देश में एक भी नदी नहीं है, तो सऊदी अरब में। ये भी बात आप याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है।
लेकिन और समझिएगा, महिलाओं को आर्मी में शामिल होने का अधिकार दिया कौन सा देश? सऊदी अरब। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महिलाओं को आर्मी में शामिल होने का अधिकार कौन सा देश दिया? सऊदी अरब। लेकिन यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि भूमध्य सागर से एशिया का कौन सा देश गुजरता है, तो उसमें टर्की, लेबनान, सीरिया, फिलिस्तीन, इजराइल और साइप्रस। देखिए फिलिस्तीन के समाचार एजेंसी का नाम वाफा है, बहुत बार पूछा हुआ, आप ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। फिलिस्तीन, फिलीपींस नहीं, अगर फिलीपींस में, फिलीपींस की राजधानी मनीला है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? फिलीपींस की राजधानी मनीला में। लेकिन राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र पूछे तो कटक उड़ीसा में है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेकिन इजराइल देश के बारे में मैंने बता रहा था, इजराइल देश सबसे पहले महिलाओं के लिए सैन्य अनिवार्य किया। तो पूछता है विश्व का कौन सा ऐसा देश है जो महिलाओं के लिए सैन्य अनिवार्य किया, तो इसका सही आंसर इजराइल माना जाएगा, उस पर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फर्टिगेशन तकनीकी को भारत लाया आया किस देश से, यानी फर्टिगेशन तकनीकी जो भारत आया वो किस देश से आया, तो इसका भी सही आंसर इजराइल होगा, उस पर भी आप ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इस पे जो इजराइल से आया इस पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इजराइल के संसद का नाम क्या है? नेसेट है, उस पर भी ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। लेकिन जॉर्डन, इराक, ईरान और सऊदी अरब भूमध्य सागर से नहीं गुजरते, इस पर नजर रखिएगा। इराक के पुराना नाम मेसोपोटामिया है, नजर रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी देखिएगा जिब्राल्टर को, जिब्राल्टर जलसंधि, जिब्राल्टर को क्या कहते हैं? भूमध्य सागर का प्रवेश कहते हैं। भूमध्य, भूमध्य सागर का द्वार किसे कहते हैं? तो भूमध्य सागर का अगर द्वार पूछे तो जिब्राल्टर को कहते हैं। लेकिन थोड़ा घुमा दे पूछेगा कि भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं, तो भूमध्य सागर की अगर कुंजी पूछे ना तो भूमध्य सागर की कुंजी भी जिब्राल्टर को कहते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ समझिएगा जो स्वेज नहर है ना वह भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। तो पूछेगा भूमध्य सागर से लाल सागर को कौन जोड़ती है, तो स्वेज नहर। लेकिन यहाँ समझने योग्य बातें हैं कि जिब्राल्टर जो जल संधि है, पूछेगा कौन से दो देश को अलग करती है, तो यूरोप महादेश को अफ्रीका से अलग करती है। कौन सा? जिब्राल्टर जलसंधि जो है ना यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है। यूरोप में अगर पर्सनल देश का नाम पूछे ना तो स्पेन होगा, लेकिन अफ्रीका के अगर पर्सनल देश का नाम पूछे तो मोरक्को होगा, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन देखिए जिब्राल्टर का भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? जिब्राल्टर को कहते हैं, जिब्राल्टर जलसंधि को। लेकिन यहाँ पे थोड़ा घुमा दे, पूछे प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं, तो प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार पूछे तो पनामा नहर को कहते हैं। लेकिन यहीं पे थोड़ा पूछेगा कि भारत का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं, तो मुंबई को कहते हैं। लेकिन थोड़ा और अगर दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किस राज्य को कहते हैं, तो तमिलनाडु को कहते हैं, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे महासागर हो गया। लेकिन एक क्वेश्चन और याद रखिएगा, कुतुब मीनार का आप ना कुतुब मीनार का आप लोग नाम सुने होंगे। कुतुब मीनार की नींव किसने डाली थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी। लेकिन कुतुब मीनार का पूरा जो निर्माण किया किसने कराया? तो इल्तुतमिश ने किया। लेकिन थोड़ा अगर टफ क्वेश्चन अगर आपको एग्जामिनर को करना होगा तो वो पूछ देगा कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण किसने किया? तो फिरोज शाह तुगलक ने। उस पर भी ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। लेकिन यहाँ पे मैं ये बताने वाला हूँ कि कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? तो अलाई दरवाजा को कहते हैं, ध्यान रखिएगा। कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? अलाई दरवाजा को। भारत का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? मुंबई को। और प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? पनामा नहर को। और उसके बाद भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? जिब्राल्टर जलसंधि को कहते हैं। उस पर भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब देखिए, जब पनामा नहर हो गया तो पनामा नहर का निर्माण कब हुआ? तो उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में हुआ था पनामा नहर का निर्माण। अब आते हैं स्वेज नहर। देखिए, स्वेज नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, लेकिन ध्यान रखिएगा अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में एक और महान व्यक्ति का जन्म हुआ था। किन का? तो याद रखिए महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। इस पर भी नजर रखिएगा। लेकिन मैडलिप ने आवर्त सारणी कब दिया? तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, उस पर भी नजर रखिएगा। लेकिन स्वेज नहर की अगर खोज पूछे ना तो फर्डिनेंड डी लेचेप्स ने किया था, उस पर भी ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिस पे टिक लगा रहा हूँ वो आप याद कर लीजिए, क्योंकि इसमें सभी क्वेश्चन चुना हुआ क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए ssc रेलवे बिहार दरोगा में पूछा जाता है। ठीक है, अभी समझने योग्य बातें हैं कि अगर पूछेगा स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करती है, किसको? एशिया से अफ्रीका को अलग करती है, जिस पे ध्यान रखिएगा। लेकिन देखिए मैंने आपको बताया था जिब्राल्टर जलसंधि किसको अलग करती है? तो यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है। लेकिन यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, इसको समझिएगा, स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करती है। लेकिन एशिया में देखिए जिब्राल्टर जो जलसंधि है ना, यूरोप को किससे? अफ्रीका से अलग करती है। लेकिन पूछे यूरोप में अगर जगह विशेष पूछे तो स्पेन होगा, और अफ्रीका में पूछे तो मोरक्को। तो देखिए स्पेन से एक प्रश्न बनता, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा हुआ है कि पूछेगा किस देश का राष्ट्रीय खेल बुल फाइटिंग है, यानी सांड़ों की लड़ाई। सांड़ों की लड़ाई किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो वो स्पेन का है। लेकिन यहाँ समझने योग्य बातें हैं, पूछेगा कि देखिए आप लोग देखेंगे तमिलनाडु में जनवरी के महीना में पोंगल त्यौहार मनाया जाता है। पोंगल त्यौहार जल्लीकट्टू का भी त्यौहार कहते हैं। इस त्यौहार में होता क्या है पता है दोस्तों? जल्लीकट्टू का त्यौहार जिसमें इसमें क्या होता है, बुल फाइटिंग यानी सांड़ों की लड़ाई होती है। तो पूछेगा सांड़ों की लड़ाई किस त्यौहार में होता है? तो जल्लीकट्टू के त्यौहार में, और यह पोंगल का त्यौहार होता है। ठीक है, लेकिन यहीं पे थोड़ा घुमा दे, अगर पूछे कंबाला, कर्नाटक का एक, कर्नाटक में कंबाला एक त्यौहार मनाया जाता है जिसमें क्या होता है, भैंसों की दौड़ होती है। ध्यान रखिएगा, वो भी आपके एग्जाम में पूछा हुआ है और भविष्य में भी पूछने की संभावना है। ठीक है, तो पूछ दे कि स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है, तो बुल फाइटिंग है, उस पर भी ध्यान रखिएगा, सांडों की लड़ाई जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन मैंने अभी आपको कहाँ पे भूमध्य सागर से संबंधित प्रश्न बता रहा था। भूमध्य सागर में हम पूछ बता दिए थे अफ्रीका से कौन कौन सा देश गुजरता है, उसके बाद मैंने आपको बताया कि एशिया से कौन कौन सा देश गुजरता है। अब मैं आपको बताऊंगा यूरोप महादेश से कौन कौन सा भूमध्य सागर से। देखिए पढ़ने के लिए उसमें इक्कीस देश है, लेकिन इक्कीस देश याद नहीं करना, जितना बता रहा हूँ उतना याद कर लीजिएगा तो आपका काम बन जाएगा। तो यूरोप महादेश से पूछे, मैं यूरोप महादेश से वैसे पूछता नहीं है, लेकिन अगर पूछ देगा तो क्या करिएगा, इससे अच्छा है कि आप याद करके पहले जाइए ना। तो यूरोपीय महादेश से कौन सा देश, अगर यूरोप यूरोप से पूछे कौन सा भूमध्य सागर, भूमध्य सागर यूरोप महादेश से कौन कौन सा देश गुजरता है, ध्यान रखिएगा। तो इसके लिए इटली, ग्रीस और एक फतूस करके याद कर ले। फतूस मतलब फ से फ्रांस, तो तू से तुर्की, आ स्पेन, स्पेन याद। लेकिन दोस्तों स्पेन तो बहुत अच्छा है, स्पेन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो ना मैंने आपको बता दिया। देखिए अब यहाँ पे तुर्की, तुर्की जानते होंगे, तुर्की अगर मैप में आप देखेंगे तो काला सागर और भूमध्य सागर के बीच है। कौन सा? तुर्की। तुर्की की राजधानी कहाँ है? अंकारा है। लेकिन यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बहुत बार पूछा हुआ है, कम से कम पचास बार से अधिक एग्जाम में पूछा हुआ है कि औरतों को बुर्का और टोपी पहनने पे प्रतिबंध किसने लगाया? मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने लगाया था। किसने लगाया? मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और तुर्की को क्या कहते हैं दोस्तों पता है? यूरोप का मरीज भी कहते हैं। किसे? तुर्की को। लेकिन यहाँ समझिएगा कि एशिया का मरीज किस देश को कहते हैं। तो एशिया का मरीज अगर पूछे ना तो चीन को कहते हैं। नजर रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो अगर यूरोप महादेश से कौन कौन सा देश गुजरता है जो भूमध्य सागर से, तो इटली, ग्रीस, फतूस, एक फतूस याद कर ले, फतूस में फ से फ्रांस, तू से तुर्की और सौ से स्पेन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे तुर्की से एक और प्रश्न पूछता है, पूछेगा विश्व का सर्वाधिक लवणता वाला झील कौन सा है, तो तुर्की का बॉन झील है, उस पर भी नज़र रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण। वैसे भी पूछा जाता है कि विश्व में सर्वाधिक लवणता किस झील में पाया जाता है, तो तुर्की का बॉन झील है। बॉन झील कहाँ है, किस देश में, ऐसे भी प्रश्न आता है, तो तुर्की में, उसको नज़र रखिएगा। ठीक है, अब यहाँ समझने योग्य बात है कि फ्रांस के बारे में देखिए, फ्रांस से भी तो यूरोप महादेश का फ्रांस भी देश है, और फ्रांस की राजधानी कहाँ, पेरिस है। पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस। पेरिस किस नदी के किनारे, अगर पेरिस पूछे किस नदी के किनारे, तो सीन नदी के किनारे है।
और लेकिन यहाँ समझिएगा यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है, तो पेरिस है, उस पर भी ध्यान रख लीजिएगा। लेकिन ये जो संविधान निर्माण की प्रक्रिया विश्व में सर्वप्रथम कहाँ आरंभ हुआ, तो सर्वप्रथम पूछे ना संविधान निर्माण की प्रक्रिया कहाँ आरंभ हुआ, तो फ्रांस में आरंभ हुआ। जीएसटी को भी सबसे पहले किस देश में आरंभ हुआ, जीएसटी, जीएसटी भी सबसे पहले फ्रांस में ही। हालांकि देखिए भारत, भारत जो देखिए दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि जीएसटी को पूरे विश्व में सबसे पहले फ्रांस ने अपनाया, लेकिन हालांकि भारत ने भी अपनाया, लेकिन भारत कौन से नंबर में अपनाया पता है, एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठवां नंबर का देश भारत बना जो जीएसटी को अपनाया, जो, जो कि पहले ही इसको अपना लेना चाहिए था, ठीक है। लेकिन पूछे जी, लेकिन वो भी अगर याद रखिएगा जीएसटी जो भारत अपनाया फ्रांस के मॉडल पे नहीं, कनाडा देश के मॉडल से। तो पूछता है सबसे पहले विश्व में सर्व सबसे पहले जीएसटी कहाँ लागू हुआ, तो फ्रांस में। लेकिन थोड़ा घुमा दे पूछे कि भारत जो जीएसटी का मॉडल अपनाया किस देश से लिया, तो कनाडा देश से लिया गया। वैसे भी देखिए विश्व में, देखिए विश्व में सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला देश कौन सा है, रूस है, दूसरा कनाडा ही है, याद रखिएगा। और सर्वाधिक समुद्र तट रेखा वाला देश कौन सा है, तो कनाडा है। लेकिन भारत का पूछेगी सबसे लंबी समुद्र तट रेखा वाला राज्य कौन सा है, तो भारत का पूछे तो गुजरात है, नजर रखिए। विश्व में पूछे तो कनाडा। भारत में सबसे छोटा पूछे तो गोवा है, उस पर भी नजर रखिएगा। लेकिन भाषा के आधार पर गठित होने वाला दूसरा राज्य पूछे तो गुजरात है, जो महाराष्ट्र और गुजरात एक मई उन्नीस सौ साठ ईस्वी को भाषा के आधार पर गठित हो गया, अलग हुआ था, ध्यान रखिए। इसलिए एक मई को मजदूर दिवस भी मनाते हैं और एक मई को महा, एक मई को महाराष्ट्र रा-, राज्य और गुजरात दे, गुजरात दोनों राज्य अलग हुआ, इसलिए महाराष्ट्र दिवस और गुजरात दिवस भी एक मई को मनाते हैं, उस पर भी ध्यान रखिएगा। और उसके बाद पूछेगा गणतांत्रिक शासन व्यवस्था किस देश से लिया गया, शासन व्यवस्था अगर पूछे ना तो फ्रांस से। लेकिन जो भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा था पता है ब-, दोस्तों, दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण था वो मैंने आपको बता दिया। तो ये सभी क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा ताकि आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो, ये ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के।